क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम बच्चों का ये कहना होता है, बच्चों का ये कहना होता है कि sir surface area and volumes हमको बहुत डिफिकल्ट लगता है। तो maybe because of that, that thing in mind the question paper setter may give an option for this topic. इसके लिए आपको ऑप्शन दे सकते हैं। सर तो हम इसमें तैयारी क्या करेंगे? देखिए सरफेस एरिया एंड volumes के अंदर केवल दो एक्सरसाइजेस हैं, उसके अंदर सारे सॉल्व एग्जाम्पल्स और अनसॉल्व एग्जाम्पल्स आपको सही से करना है। ओके, देखिए फॉर एग्जाम्पल कल मैंने टेंथ बी ने राशिद हैज ए टॉप खेलने का टॉय का हमने किया था, और, अ, कुछ, अ, क्या मयंक का हमने बर्ड बात का किया था। ये सॉल्व एग्जाम्पल है बच्चों, मगर उसका वेटेज जो है वो एग्जाम में कम नहीं हो रहा है सॉल्व होने की वजह से। इसके अलावा हमने बहुत सारे एग्जाम्पल्स किए थे, जैसे क्या बोलते हैं उसको, आर्किमिडीज प्रिंसिपल्स के ऊपर कितने मार्बल्स डालने के बाद वन फोर्थ ऑफ वाटर ऊपर आएगा। तो इस टाइप के पूरा टोटल एक्सरसाइज मेरा यहाँ पर यह मानना है, what I personally feel is if this question has to be asked in the examination, एक क्वेश्चन अगर टेक्स्ट बुक के बाहर का होगा तो एक क्वेश्चन आपके टेक्स्ट बुक के अंदर का ऑप्शन में मिलेगा। तो, uh, be prepared for this 5 marks question. Uh, 5 marks के लिए लॉन्ग आंसर टाइप में ये क्वेश्चन आ रहा है विथ ऑप्शन। सर ऑप्शन हो सकता है चेंज हो जाए। मान लीजिए एग्जामिनर ने अगर 5 मार्क का सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम में एक सिंपल प्रॉब्लम दे दिया, तो कहीं और वो objective internal choices can be changed. मगर एज ए टीचर मुझे ऐसे लगता है कि सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम बच्चे अक्सर ये कहते हैं कि इट्स डिफिकल्ट, तो ये टॉपिक वहाँ पर आने के चांसेस ज़्यादा है। दो एक्सरसाइजेस हैं, आप अच्छी तरह से उसको कर लो, और कुछ सिंपल फॉर्मूलाज हैं जो आपके नाइन्थ स्टैंडर्ड में आपने ऑलरेडी पढ़ा है। अभी नेक्स्ट आता है 6 जो है वो 2 मार्क के 2 क्वेश्चन आ रहे हैं और लॉन्ग आंसर के लिए 5 आ रहा है। बच्चों ये आपके लिए what I can say is bread and butter. मैं तो बोलूँगा बहुत बच्चों को statistics बहुत सिंपल लगता है, तो सिंपल अगर लगता है बच्चों तो statistics के अंदर भी लास्ट एक्सरसाइज रिलेटेड है, तो आता है अपने पास मीन, मीडियन और मोड। तो मीन, मीडियन और मोड के फॉर्मूले अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर लो। और वहाँ पर भी मैंने कुछ सिंपल क्वेश्चंस आपको बताए थे कि एक आपके टेक्स्ट बुक के अंदर सॉल्ड एग्जाम्पल है जहाँ पर मीडियन इज 525 और एक्स और वाई की वैल्यू आती है 15 और 9। ज़रूरी नहीं कि वही पूछे, मगर वो पूछने के चांसेस ज़्यादा है। और आप देख सकते हो यहाँ पर 5 मार्क के लिए अगर statistics पूछा जा रहा है तो वहाँ पर आपको ऑप्शन नहीं दिया है। तो मेरा अंदाज़ा बिल्कुल सही लग रहा है मुझे कि सिंपल टॉपिक्स के लिए शायद CBSE आपको ऑप्शन ना दे। और आप 2 मार्क के लिए 2 क्वेश्चंस यहाँ पूछे, सॉरी 1 मार्क के 2 क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे हैं, 1 मार्क के 2 क्वेश्चन पूछे हैं। हो सकता है आपको एक आध फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल देकर मीडियन क्लास बताएं आपको, या lower limit of the median class बोले, या मॉडल क्लास का लोअर लिमिट क्या है, या sum of the modal and lower class का क्या हो सकता है। इस टाइप के क्वेश्चंस आपको पूछ सकते हैं 1 मार्क के लिए अगर पूछना है तो।
राइट। तो कुल मिलाकर I want to prepare you for the examination. So my dear children, ये होगा आपका पैटर्न। तो नेक्स्ट आता है probability. Probability देखिए 1 मार्क का एक क्वेश्चन है, हो सकता है वो probability के 1 मार्क के बेसिक के ऊपर आ जाए आपका, impossible event, possible event, sum of the probability of, of an event and not an event, दोनों का सम कितना होता है, 1 होता है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस वहां पर आप पूछ सकते हैं, पूछा जा सकता है। और नेक्स्ट आता है बच्चों 3 मार्क्स का एक क्वेश्चन। अब ये 3 मार्क्स के क्वेश्चन के अंदर बहुत सारे पॉसिबिलिटीज है। Probability के अंदर की probability मैं आपको बता रहा हूँ। A card is thrown from a deck of 52 cards, playing cards के ऊपर रेड फेस कार्ड या फिर फेस कार्ड या फिर ब्लैक कार्ड या फिर रेड कार्ड, इस टाइप के क्वेश्चंस जो है वो पूछ सकते हैं। या फिर a die is thrown twice, तो टोटल पॉसिबिलिटी कितनी होती है जब दो डाइस को फेंका जाता है तो 36 होता है। तो what is the probability of getting a duet, sum of two, uh, odd number नहीं होना चाहिए, इस टाइप के क्वेश्चन, या at least 1 prime number on the top, या sir this type of questions are quite possible for this. या coin is tossed, Hanif wants to play, दो कॉइन को टॉस किया या 3 कॉइन को टॉस किया, और वो तभी जीतेगा जब दो, तीनों हेड होंगे या तीनों टेल होंगे। तो हमने देखा था कि टोटल probability is 8, उसमें से 2 बार वो जीत सकता है, 6 बार वो हार सकता है। सो इस टाइप के क्वेश्चंस हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं 3 मार्क के लिए। ओके, और 1 मार्क के लिए हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं probability के अंदर, क्या मतलब बेसिक probability के ऊपर क्वेश्चंस एक हाथ आपको देकर भाई 10 बॉल है, 3 रेड बॉल आने की probability क्या है, 3 रेड बॉल, 3 ग्रीन बॉल, 4 white ball, what is the probability of getting a green ball, इस टाइप के क्वेश्चन। या फिर इतने टोटल पेन्स है, इतने डिफेक्टिव पेन्स हैं और डिफेक्टिव पेन्स आने की probability क्या है, या मेल फिश और फीमेल फिश वाला एक प्रॉब्लम है, इस टाइप के कुल मिलाकर जो क्वेश्चन है, या डाई को day die is thrown once, once हाँ, what is the probability getting odd numbers, even numbers, numbers less than 6, numbers more than 6, इस टाइप के क्वेश्चंस जो है वो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं probability टॉपिक के अंदर। तो टोटल सिनारियो, question paper का टोटल सिनारियो अगर आप देखोगे तो हम ऐसे कह सकते हैं कि रियल नंबर 6 मार्क्स के लिए पूछा जा रहा है, आपका अलजेब्रा 20 मार्क्स के लिए पूछा जा रहा है, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री 6 मार्क्स के लिए पूछा जा रहा है, ट्रिग्नोमेट्री 12 मार्क्स के लिए क्वेश्चन पूछा जा रहा है, और ज्योमेट्री 15 मार्क्स के लिए पूछा जा रहा है, और मेंसुरेशन 10 मार्क के लिए है, और statistics एंड probability 11 मार्क्स के लिए है। I am not going to read out the number of questions because it may vary. Number of questions की मैं गारंटी नहीं दे सकता हूं, मैं हो सकता है कि उसी टाइप का आपको या उसी तर्ज पे आपको क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो ये टोटल सिनारियो है। CHAPTER WISE सिनारियो चेंज हो सकता है, चेंज होगा तो भी बहुत ड्रास्टिक चेंज नहीं होगा, माइनर चेंज होगा। 6 की जगह 4 पूछ सकते हैं यहाँ पर, यहाँ 2 की जगह 4 आ सकते हैं, थोड़ा वेटेज कम ज़्यादा हो सकता है। और कुल मिलाकर यहाँ पर आप देखोगे 18 क्वेश्चन है 1 मार्क्स के, ओके, अठारह क्वेश्चन एक मार्क का के दो मार्क्स के assertion और रीजन, एक एक मार्क्स के, सॉरी एक एक मार्क्स के assertion और रीजन। आप देख सकते हो दो मार्क के पांच क्वेश्चन हैं यहाँ पर, दस मार्क कुल मिलाकर। और एसेट इसके अंदर कितना, ये थ्री मार्क्स के कितने क्वेश्चन है, सिक्स क्वेश्चन है, एटीन हो रहा है। और नेक्स्ट फोर क्वेश्चन है ट्वेंटी। ये आपके फाइव मार्क्स के मैंने टॉपिक्स भी आपको बताया कि फाइव मार्क्स क्वेश्चन आपको तीन पूछे जा रहे हैं, वो भी एपी में एक पूछा है, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में पूछा है और एप्लीकेशंस ऑफ ट्रिग्नोमेट्री में पूछा है। तो ये आ रहा है बारह मार्क्स के तीन क्वेश्चन, चार मार्क्स के तीन क्वेश्चंस, ओके, या फिर टोटल बारह मार्क्स के तीन क्वेश्चन, तो अस्सी मार्क्स के ये है तुम्हारे thirty eight questions. So this is the picture of your twenty twenty three examination. तो चिल्ड्रन अगर आप इसको देखोगे तो कुल मिलाकर मैं आपको ये कह सकते हैं कि आपको इस तरह से क्वेश्चंस पूछने के चांसेस ज़्यादा एग्जाम में है। तो अगर आपके पास, सर ये आपने सारी बातें हमको क्यों बताई, देखो तैयारी करने से पहले you should know कितने मार्क्स का क्या वेटेज है, तो आप तैयारी कर सकते हो। अब based on this information now आप क्या करो, सर मेरा, मुझे ये टॉपिक सिंपल लगता है, मुझे ये टॉपिक डिफिकल्ट लगता है, या फिर मैं क्या करता हूँ CHAPTER WISE फार्मूला लिख के रखता हूँ और इसकी तैयारी आप करो। A planned study is always helpful for you. You should not fail to plan. Nobody plans to fail, but you should not fail to plan. You should not fail to plan. तो प्लान ठीक से करो, आप अच्छा कर सकते हो।